आज पता है क्या हुआ? फ्रिज में पनीर रखा था और मुझे इसे ख़त्म करना था। पनीर की सब्ज़ी मैं बना नहीं सकती थी क्योंकि मैंने दोपहर लंच में ही पनीर बनाया था। मैंने सोचा क्यों ना इसे कुछ इंटरेस्टिंग बनाया जाए, जिसे evening snacks भी हो जाए और मेरा पनीर भी यूज़ में आ जाए। फ्रेंड्स, तो चलिए अब चलते हैं हम अपनी आज की डिश की ओर। आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Food Corner में। हम बनाते हैं आज की नई डिश। मैंने मिनी waffle मेकर निकाला और दो पाव लिए। जी हाँ, आपने सही गैस किया, आज हम बनाएंगे pizza waffle। पाव को बीच से हाफ कट कर लें।
पाव का यूज आज हम एक डिफरेंट वे में कर रहे हैं।
पनीर को मैंने क्रश कर लिया है। उसमें कुछ वेजिज डालेंगे। वेजिज आप अपनी पसंद की डाल सकते हैं। मैंने सिर्फ अनियन एवं कैप्सिकम डाली है। आप चाहें तो कैरेट एवं कॉर्न भी डाल सकते हैं। नमक, chilli flakes, oregano, mayonnaise, ginger garlic paste सबको डाल के अच्छे से मिक्स कर लें। अब इसकी छोटी-छोटी टिक्की बना लेंगे। फ्रेंड्स, टिक्की हमें ज़्यादा बड़ी नहीं बनानी है। अब बन के ऊपर pizza सॉस लगाएं। Pizza सॉस और मेयोनीज को सारे बन में अच्छे से लगा दें।
देखिए सभी बन रेडी हैं।
उसके ऊपर टिक्की रखें।
मुझे तो अभी से एक्साइटमेंट हो रहा है कि ये कैसी बनेगी। Let's wait and watch.
ऊपर से थोड़ी सी चीज़ क्रश करेंगे।
आप चीज़ स्लाइस भी यूज कर सकते हो।
चिली फ्लेक्स, ओरिगेनो और मिक्स मसाला स्प्रिंकल करेंगे।
हमारे बन waffle के लिए रेडी हैं।
अब दूसरे बन से इसे कवर कर दें।
रेडी होने के बाद किसी को पता भी नहीं चलेगा कि यह डिश बनी किससे है।
आइए अब हम बनाते हैं pizza waffle। Waffle maker को थोड़े से बटर से ग्रीस कर दें। अब इसके ऊपर हमारे रेडी बन को रखें।
पाँच मिनट में वफल्स रेडी हैं।
देखिए क्या गजब का लुक आया है। हमारा pizza waffle रेडी है। उसके ऊपर बच्चों की भूख बढ़ाने के लिए थोड़ी सी चीज़ क्रश करेंगे। देखिए कितना लाजवाब लग रहा है ना। हमारा आज का evening snacks रेडी है। सही में यकीन ही नहीं आया, जैसे ही यह बनकर रेडी हुआ सभी इसे सफा चट कर गए। मिनटों में ही यह ख़त्म हो गया। आप भी बनाएं और इन्जॉय करें। फ्रेंड्स, सही बताऊं, पाँच मिनट भी नहीं लगा इस डिश को रेडी करने में, और जितनी जल्दी यह बनकर रेडी हुई उससे जल्दी यह ख़त्म हो गई। फ्रेंड्स, अगर आपको यह डिश पसंद आई हो तो please like, share and subscribe. Thanks for watching.